क्या आपको नॉलेजेबल बुक्स की तलाश है? क्या आप अपने आप को बेहतर बनाना चाहते हैं? तो आप बिल्कुल ठीक चैनल पर आए हैं। Hey everyone, I am Rohit Yadav. Guys, मुझे नॉलेज बुक्स पढ़ना बहुत पसंद है, तो मैंने सोचा क्यों ना अपनी इस नॉलेज को शेयर किया जाए। गाइस, आप भी अपनी लाइफ को बेटर बनाना चाहते हैं और एक बेहतर नॉलेज लेना चाहते हैं तो मैं हमेशा आपके लिए वीडियोस लाता रहूंगा। गाइस, आज हम ऐसी बुक को पढ़ेंगे जिसने बहुत से लोगों की लाइफ को पूरी तरह चेंज कर दिया है। Robertkiyosaki की ये book Rich Dad Poor Dad, इसे 1997 में पब्लिश किया गया था। हम इसे चैप्टर वाइज चैप्टर पढ़ेंगे। गाइस, इस बुक में जो बातें हुई हैं हो सकता है वो हमें गलत लगे, लेकिन अगर हम गहराई से सोचें तो हमें पता लगेगा कि हमारे साथ ठीक ऐसा ही होता है।
मैं और मेरे हस्बैंड हम दोनों ही बहुत मेहनती परिवार से थे। मास्टर ऑफ प्लान के हिसाब से मुझे एक बिग एट अकाउंटिंग फर्म में नौकरी मिल गई। मेरे पति माइकल ने ऑनर्स के साथ ग्रेजुएशन किया था और उन्हें भी जल्द ही वॉशिंगटन डीसी की एक मानी हुई लॉ फर्म में नौकरी मिल गई। हालांकि हम दोनों ही अपने करियर में सफल रहे, परंतु हम जो सोचते थे हमारे साथ ठीक वैसा ही नहीं हुआ। 1996 में एक दिन मेरा बेटा स्कूल से घर लौटा। स्कूल से उसका मोह भंग हो गया था। वह पढ़ाई से ऊब चुका था और वह बोला, मैं उन विषयों को पढ़ने में इतना ज़्यादा समय बर्बाद क्यों करूं जो असल ज़िंदगी में मेरे कभी काम नहीं आएंगे। मैंने सोचे विचारे बिना ही उसे जवाब दिया, क्योंकि अगर तुम्हारे अच्छे नंबर नहीं आए तो तुम कभी कॉलेज नहीं जा पाओगे, और अगर तुम कॉलेज से ग्रेजुएट नहीं हुए तो तुम्हें कोई नौकरी नहीं मिलेगी। उसने कहा, भले ही मैं कॉलेज जाऊं या ना जाऊं, लेकिन मैं अमीर बनकर दिखाऊंगा। हालांकि इस विषय पर हम पहले भी कई बार बात कर चुके थे और मेरी समझदारी भरी सलाह इस बार फिर उसके कानों में नहीं गई। मम्मी, उसने बोला, समय के साथ चलिए, अपने चारों तरफ देखिए, अमीर लोग अपनी शिक्षा के कारण इतने अमीर नहीं बने और बीच में कॉलेज छोड़ देने वाले बिल गेट्स ने माइक्रोसॉफ्ट कायम किया। आज वे अमेरिका के सबसे अमीर व्यक्ति हैं। आप मुझे यह समझ में आने लगा था कि मैं अपने बच्चे को वही सलाह दे रही थी जो मेरे माता पिता ने मुझे दी थी। हमारे चारों तरफ की दुनिया बदल रही थी, परंतु हमारी सलाह नहीं बदल रही थी। मम्मी, उसने आगे कहा, मैं डैडी और आपकी तरह कड़ी मेहनत नहीं करना चाहता।
मुझे अपने सवालों के नए जवाब चाहिए। वह सही था, उसे नए जवाब चाहिए थे और मुझे भी। मेरे माता पिता की सलाह उन लोगों के लिए सही हो सकती थी जो 1945 के पहले पैदा हुए थे, पर यह उन लोगों के लिए विनाशकारी साबित हो सकती थी जिन्होंने तेज़ी से बदल रही दुनिया में जन्म लिया था। अब मैं अपने बच्चों को यह सीधी सी बात नहीं बोल सकती थी कि स्कूल जाओ, अच्छे ग्रेड हासिल करो और सुरक्षित नौकरी की तलाश करो। मैं जानती थी कि मुझे अपने बच्चों को शिक्षा की सही दिशा देने के लिए नए तरीकों की खोज करनी होगी। एक माँ और एक अकाउंटेंट होने के नाते मैं इस बात से परेशान थी कि स्कूल में बच्चों को धन संबंधी शिक्षा या वित्तीय शिक्षा नहीं दी जाती। आजकल के युवाओं के पास हाई स्कूल खत्म होने से पहले अपना क्रेडिट कार्ड होता है। यह बात अलग है कि उन्होंने कभी धन संबंधी पाठ्यक्रम में भाग नहीं लिया होता। वे नहीं जानते कि पैसा किस तरह काम करता है। इस तरह वे उस दुनिया का सामना करने के लिए कभी तैयार नहीं हो पाते जो उनका इंतज़ार कर रही है। एक ऐसी दुनिया जिसमें बचत से ज़्यादा खर्च को महत्व दिया जाता है। जब मेरा सबसे बड़ा बेटा कॉलेज के शुरुआती दिनों में अपने क्रेडिट कार्ड को लेकर कर्ज में डूब गया तो मैंने उसके क्रेडिट कार्ड को नष्ट करने में खुद उसकी मदद की। फिर एक दिन मेरी मुलाकात Robertkiyosaki से हुई। वे एक शैक्षणिक उत्पाद का पेटेंट करवाना चाहते थे। Robertkiyosaki एक व्यवसायी और निवेशक थे। रॉबर्ट ने हमें चूहा दौड़ के बारे में बताया और रॉबर्ट ने यह सब एक खेल के माध्यम से हमें समझाया, जिसे चूहा दौड़ कहते हैं। अगर आप किसी भी औसत रूप से शिक्षित कड़ी मेहनत करने वाले आदमी की ज़िंदगी को देखें तो उसमें आपको एक सा ही सफ़र दिखेगा। बच्चा पैदा होता है, स्कूल जाता है माता पिता खुश हो जाते हैं क्योंकि बच्चे को स्कूल में अच्छे नंबर मिलते हैं और उसका दाखिला कॉलेज में हो जाता है। बच्चा स्नातक हो जाता है और फिर योजना के अनुसार काम करता है। वह किसी आसान सुरक्षित नौकरी या करियर की तलाश करता है। बच्चे को ऐसा ही काम मिल जाता है, शायद वह डॉक्टर या वकील बन जाता है, या वह सेना में भर्ती हो जाता है, या फिर वह सरकारी नौकरी करने लगता है। बच्चा पैसा कमाने लगता है, उसके पास थोक में क्रेडिट कार्ड आने लगते हैं और अगर अब तक उसने खरीदारी करना शुरू नहीं किया है तो अब जमकर खरीदारी शुरू हो जाती है। खर्च करने के लिए पैसे पास में होते हैं तो वह उन जगहों पर जाता है जहां उसकी उम्र के ज़्यादातर नौजवान जाते हैं। लोगों से मिलते हैं, डेटिंग करते हैं और कभी कभार शादी भी कर लेते हैं। अब ज़िंदगी में मज़ा आ जाता है क्योंकि आजकल के पुरुष और महिलाएं दोनों नौकरी करते हैं।
दो तनख्वाह बहुत सुखद लगती हैं। पति पत्नी को दोनों को लगता है कि उनकी ज़िंदगी सफल हो गई। उन्हें अपना भविष्य सुनहरा नज़र आता है। अब वे घर, कार, टेलीविज़न खरीदते हैं और छुट्टियां मनाने कहीं चले जाते हैं और फिर उनके बच्चे हो जाते हैं। बच्चों के साथ उनके खर्चे भी बढ़ जाते हैं। खुशहाल पति पत्नी सोचते हैं कि ज़्यादा पैसा कमाने के लिए अब उन्हें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। उनका करियर अब उनके लिए पहले से ज़्यादा मायने रखता है। वे अपने काम में ज़्यादा मेहनत करने लगते हैं ताकि उन्हें प्रमोशन मिल जाए या उनकी तनख्वाह बढ़ जाए। तनख्वाह बढ़ती है पर उसके साथ ही दूसरा बच्चा पैदा हो जाता है। अब उन्हें एक बड़े घर की ज़रूरत महसूस होती है। वे नौकरी में और भी ज़्यादा मेहनत करते हैं, बेहतर कर्मचारी बन जाते हैं और ज़्यादा मन लगाकर काम करने लगते हैं। ज़्यादा विशेषज्ञता हासिल करने के लिए वे एक बार फिर किसी स्कूल में जाते हैं ताकि वे ज़्यादा पैसे कमा सकें। हो सकता है कि वे दूसरा काम भी खोज लें। उनकी आमदनी बढ़ जाती है, परंतु उस आमदनी पर उन्हें इनकम टैक्स भी चुकाना पड़ता है। यही नहीं, उन्होंने जो बड़ा घर खरीदा है उस पर भी टैक्स देना होता है। इसके अलावा उन्हें सामाजिक सुरक्षा का टैक्स तो चुकाना ही है। इसी तरह बहुत से टैक्स चुकाते चुकाते उनकी तनख्वाह चुक जाती है। वे अपनी बची हुई तनख्वाह लेकर घर आते हैं और हैरान हो जाते हैं कि इतना सारा पैसा आखिर कहाँ चला जाता है। भविष्य के लिए बचत के हिसाब से वे कुछ म्यूचुअल फंड भी खरीदते हैं और अपने क्रेडिट कार्ड से घर का किराना खरीदते हैं। उनके बच्चों की उम्र अब पाँच या छः साल हो जाती है। यह चिंता भी उन्हें सताने लगती है कि बच्चे के कॉलेज की शिक्षा के लिए बचत ज़रूरी है। इसके साथ ही उन्हें अपने रिटायरमेंट के लिए पैसा बचाने की चिंता भी सताने लगती है। पैंतीस साल पहले पैदा हुए यह खुशहाल दंपत्ति अब अपनी नौकरी की बाकी दिन चूहा दौड़ में फंसकर बिताते हैं। वे अपनी कंपनी के मालिकों के लिए काम करते हैं, सरकार को टैक्स चुकाने के लिए काम करते हैं और बैंक में अपनी गिरवी संपत्ति तथा क्रेडिट कार्ड के कर्ज को चुकाने के लिए काम करते हैं। फिर वे अपने बच्चों को यह सलाह देते हैं कि उन्हें मन लगाकर पढ़ना चाहिए, अच्छे नंबर लाने चाहिए और किसी सुरक्षित नौकरी की तलाश करनी चाहिए। वे पैसे के बारे में कुछ भी नहीं सीखते और इसलिए वे ज़िंदगी भर कड़ी मेहनत करते रहते हैं। यह प्रक्रिया पीढ़ी दर पीढ़ी चलती रहती है। इसे चूहा दौड़ कहते हैं। चूहा दौड़ से निकलने का एक ही आसान तरीका है और वह यह है कि आप अकाउंट्स और इन्वेस्टमेंट दोनों ही क्षेत्रों में निपुण हो जाएं। दिक्कत यह है कि इन दोनों ही विषयों को बोरिंग और कठिन माना जाता है।
मैं खुद एक सीपीए हूँ और मैंने बिग एट अकाउंटिंग फर्म के लिए काम किया है। मुझे यह देखकर ताज्जुब हुआ कि रॉबर्ट ने इन दोनों बोरिंग और कठिन विषयों को सीखना कितना रोचक, सरल और रोमांचक बना दिया था। मेरी टेबल पर एक बैंकर बैठा था। इसके अलावा एक व्यवसायी भी था और एक कंप्यूटर प्रोग्रामर भी था। मुझे यह देखकर बहुत हैरत हुई कि इन लोगों को अकाउंटिंग या इन्वेस्टमेंट के बारे में कितनी कम जानकारी है, जबकि ये विषय उनकी ज़िंदगी में कितने ज़्यादा अहमियत रखते हैं। मैं इस बात से बहुत परेशान और विचलित थी कि वयस्क लोग सामान्य अकाउंटिंग और इन्वेस्टमेंट के बारे में कितना कम जानते हैं। मैंने सोचा असल ज़िंदगी में ऐसे करोड़ों लोग होंगे जो पैसे के लिए सिर्फ इसलिए परेशान हो रहे हैं क्योंकि उन्होंने यह दोनों विषय कभी नहीं पढ़े। रॉबर्ट यह चाहते थे कि लोगों में पैसे की बेहतर समझ विकसित हो जाए। यही कारण था कि मैं उनकी योजनाओं के बारे में ज़्यादा जानने के लिए उत्सुक थी। अगले हफ्ते रॉबर्ट ने डिनर मीटिंग पर हमें बताया कि अमेरिकी कैसे अपने रिटायरमेंट के लिए बहुत कम पैसा बचा पाते हैं या बिल्कुल भी नहीं। क्या हमारे बच्चों को साढ़े सात करोड़ वृद्ध लोगों के रिटायरमेंट के लिए टैक्स चुकाना होगा? हम हैरान थे कि लोग पेंशन योजना के भरोसे बैठकर कितना बड़ा खतरा मोल ले रहे हैं। रॉबर्ट की सबसे बड़ी चिंता यही थी कि अमीर और गरीबों के बीच फासला लगातार बढ़ता जा रहा है। ऐसा न सिर्फ अमेरिका में हो रहा है, बल्कि पूरी दुनिया में हो रहा है। रॉबर्ट स्वशिक्षित और स्वनिर्मित व्यवसायी थे। वह जानते थे कि दुनिया बदल चुकी है, परंतु इसके बावजूद शिक्षा पद्धतियां बिल्कुल भी नहीं बदली हैं। रॉबर्ट के अनुसार बच्चे सालों तक तकियानूसी शिक्षा पद्धति में अपना समय गुजारते हैं और ऐसे विषयों को पढ़ते हैं जो उनके जीवन में कभी भी कहीं भी काम नहीं आने वाले, और वह ऐसा दुनिया के लिए तैयारी करते हैं जिसका अब नामो निशान नहीं बचा। रॉबर्ट बोलते हैं कि आज आप किसी भी बच्चे को जो सबसे खतरनाक सलाह दे सकते हैं वह यह है कि स्कूल जाओ, अच्छे नंबर लाओ और किसी सुरक्षित नौकरी को ढूंढ लो। उन्होंने कहा, यह पुरानी सलाह है। रॉबर्ट के अनुसार यह बुरी सलाह है, क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे का भविष्य आर्थिक रूप से सुरक्षित हो तो आप पुराने नियमों के सहारे नए खेल को नहीं खेल सकते। यह बहुत खतरनाक होगा। रॉबर्ट बताते हैं, मेरी तरह के लोग अलग तरह के नियमों से खेलते हैं और आपकी तरह के लोग पुराने नियमों की लीक पर ही चलते रहते हैं। उन्होंने कहा, क्या होता है जब कोई कॉरपोरेशन स्टाफ कम करने की घोषणा करता है? लोगों को नौकरियों से निकाल दिया जाता है और बेरोजगारी बढ़ जाती है। और अब स्टॉक की कीमतें बढ़ती हैं तो मेरी तरह के लोग यानी जिनके पास उस कंपनी के शेयर होते हैं, वे ज़्यादा अमीर हो जाते हैं। अलग तरह से मेरा यही आशय है, कर्मचारी हारते हैं और मालिक और निवेशक जीतते हैं। रॉबर्ट कर्मचारी और मालिक के बीच की फ़र्क को समझा रहे थे। यह फ़र्क था अपनी किस्मत पर खुद अपना नियंत्रण होना या फिर अपनी किस्मत पर किसी दूसरे का नियंत्रण होना। परंतु ज़्यादातर लोग यह नहीं समझ पाते कि ऐसा क्यों होता है। रॉबर्ट बताते हैं, यह सोचना मूर्खता है कि स्कूल में दी जा रही शिक्षा से बच्चे उस दुनिया का सामना करने के लिए तैयार हो जाएंगे जिसमें वे कॉलेज के बाद पहुंचने वाले हैं। हर बच्चे को ज़्यादा शिक्षा की ज़रूरत होती है, एक ऐसी शिक्षा जो उसकी असल ज़िंदगी में काम आए। धन के कुछ नियम होते हैं जिनसे अमीर लोग खेलते हैं और धन के कुछ नियम होते हैं जिनसे बाकी पंचानवे फीसदी लोग खेलते हैं, और ये पंचानवे फीसदी लोग उन नियमों को अपने घर और स्कूल में सीखते हैं। इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि क्लासरूम में कितने कंप्यूटर रखे हैं या स्कूल कितना पैसा खर्च कर रहे हैं। जब शिक्षा नीति में वह विषय ही नहीं है तो उसे किस तरह पढ़ाया जा सकता है। अब सवाल यह उठता है कि किस तरह माता-पिता अपने बच्चों को यह सिखा सकते हैं जो वे स्कूल में नहीं सीख पाते। आप अपने बच्चों को अकाउंटिंग किस तरह सिखाते हैं? क्या इससे वह बोर नहीं होता? और आप उन्हें किस तरह निवेश करना सिखाएंगे? जब एक पालक के रूप में आप खुद निवेश के खतरे से डरते हैं, अपने बच्चों को सुरक्षित जीवन के लिए तैयार करने के बजाय मैंने बेहतर समझा कि इन्हें रोमांचित जीवन के लिए तैयार किया जाए। रॉबर्ट ने कहा, यह सब समझाने के लिए मैंने एक पुस्तक लिखी है। इस पुस्तक को कंप्लीट करने में मैं रॉबर्ट के साथ सह लेखिका के रूप में रही थी। रॉबर्ट ने बचपन में ही यह निश्चय कर लिया था कि वह अमीर बनना चाहते हैं और उन्हें एक पिता स्वरूप व्यक्ति मिल गए थे जो अमीर थे और वह उनकी मार्गदर्शन करने में इच्छुक भी थे। रॉबर्ट का कहना है कि शिक्षा ही सफलता की नींव है।
आगे की कहानी रॉबर्ट के दो डैडियों के बारे में है, जिनमें से एक अमीर और दूसरे गरीब हैं। इनके जरिए रॉबर्ट उन रहस्यों को बताएंगे जो उन्होंने अपने जीवन में सीखे हैं। रॉबर्ट बोलते हैं कि जो भी इस पुस्तक को पढ़े उनसे मेरा यही अनुरोध है कि वे अपने किताबी ज्ञान को एक तरफ रख दें और थोड़ा गहराई में सोचें। दो डैडियों के साथ पले बड़े रॉबर्ट के सामने हमेशा दो अलग अलग विरोधाभासी विचार होते थे। उनके पढ़े लिखे डैडी उन्हें कॉरपोरेशन में नौकरी करने की सलाह देते थे और उनके अमीर डैडी उन्हें कॉरपोरेशन का मालिक बनने की सलाह देते थे। पढ़े लिखे डैडी रॉबर्ट को स्मार्ट बनने के लिए प्रोत्साहित करते थे और अमीर डैडी रॉबर्ट को यह जानने के लिए प्रोत्साहित करते थे कि किस तरह से स्मार्ट लोगों की सेवाएं ली जाएं। रॉबर्ट की असली डैडी हवाई राज्य के शिक्षा प्रमुख थे। दरअसल इस पुस्तक में यह दिए गए विचार शायद बहुत से माता पिताओं को क्रांतिकारी या अतिशयोक्तिपूर्ण लगेंगे, लेकिन बदलते हुए समय को देखते हुए हमें नए और जोखिम भरे विचारों की एक तरफ ध्यान देना की ज़रूरत है। अपने बच्चों को कर्मचारी बनाने की सलाह देने का मतलब यह है कि हम उन्हें ज़िंदगी भर अपनी खून पसीने की कमाई से इनकम टैक्स व और भी न जाने कितने टैक्स चुकाने की सलाह देते हैं और इसके बाद भी पेंशन की कोई गारंटी नहीं। रॉबर्ट का दावा है कि अमीर लोग अपने बच्चों को अलग तरह की शिक्षा देते हैं। हमें अपने बच्चों को अलग तरह की शिक्षा देनी होगी। शायद वह अच्छे कर्मचारी होने के साथ साथ वे अपना खुद का निवेश कॉरपोरेशन भी खोल सकें। आज हम ऐसी बदलती हुई दुनिया में रह रहे हैं जिसमें हर एक पल कुछ ना कुछ हो रहा है, जिसका सामना हमने आज से पहले कभी नहीं किया और आगे ऐसी परिवर्तन हमारे सामने आने वाले हैं जो हमारे यथार्थ से परे हैं। किसी के पास भी जादू की पुड़िया नहीं है। कौन जाने भविष्य हमारे लिए क्या लाता है। पर जो भी हो, हमारे पास दो मूलभूत विकल्प मौजूद हैं। या तो हम सुरक्षा की राह पर चलें या स्मार्ट बनकर खुद को धन संबंधी क्षेत्रों में शिक्षित करें और अपने बच्चों की धन संबंधी प्रतिभा को भी जागृत करें।
अगली वीडियो में हम इस बुक का नेक्स्ट पार्ट पढ़ेंगे।